आज हम बात करने वाले हैं jubin nautiyal के लाइफ से जुड़े कुछ अननोन फैक्ट्स के बारे में। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए, आपको कुछ नया जानने को मिलेगा। फैक्ट नंबर 1, सुरों के जादूगर और अपनी एक अलग आवाज़ के लिए जाने पहचाने वाले jubin nautiyal का जन्म 14 जून 1979 को उत्तराखंड के Dehradun शहर में हुआ था। नंबर 2, Jubin एक ब्राह्मण परिवार में जन्मे अपने माता पिता के सबसे छोटे बेटे हैं, तो वही Jubin से उनकी बड़ी दो बहनें हैं। नंबर 3, jubin nautiyal के पिताजी का नाम राम शरण नौटियाल है, जो कि एक बिजनेसमैन होने के साथ साथ एक पॉलिटिशियन भी है। साथ ही इनकी माताजी का नाम नीना नौटियाल है, जो कि एक बिजनेस वूमन है। नंबर 4, Jubin अपने माता पिता और दादा दादी के साथ आज भी Dehradun में ही रहते हैं और यहीं से jubin nautiyal ने एक दिन एक बड़ा सिंगर बनने का सपना देखा था। नंबर 5, jubin nautiyal ने अपनी शुरुआती पढ़ाई जोसेफ एकेडमी Dehradun से ही शुरू की, जहां Jubin को आर्ट्स जैसे सब्जेक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते थे। नंबर 6, उन्हें पेंटिंग, सिंगिंग और डांसिंग करने का बड़ा ही ज़्यादा शौक हुआ करता था। Jubin हमेशा अपने स्कूल में होने वाली प्रतियोगिताओं में भाग लिया करते थे और उनमें टॉप भी आते थे। नंबर 7, Jubin जब छोटे थे तो उन्हें सबसे अच्छा खेल शूटिंग लगता था, इसलिए उन्होंने शूटिंग कंपटीशन में हिस्सा लिया और फिर नेशनल लेवल के खेलों में भी हिस्सा लिया। फिर जैसे जैसे वो बड़े होते गए उनकी रुचि शूटिंग में कम होती गई। नंबर 8, जोसेफ एकेडमी से Jubin ने अपनी 8वीं क्लास तक की पढ़ाई को पूरा किया। उसके बाद Jubin ने अपना दाखिला वेल्लम बॉयज़ स्कूल में ले लिया, जहां Jubin ज़्यादातर टाइम म्यूज़िक सीखने में ही गुजारा करते थे और वो कुछ ही सालों में इतने अच्छे हो गए थे कि म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट के ज़्यादातर इंस्ट्रूमेंट वो खुद ही बजा लिया करते थे। नंबर 9, स्कूल के दिनों में Jubin को अपने पुराने स्कूल के यूनिफॉर्म से इतना लगाव रखते थे कि जब स्कूल ने यूनिफॉर्म बदलने का फैसला किया तो उन्होंने सभी नई यूनिफॉर्म को आग लगा दी। बाद में उन्हें इसके लिए पनिश भी किया गया था। नंबर 10, उन्होंने मुंबई के मिठीबाई कॉलेज से म्यूज़िक में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। इसके बाद Jubin ने अपनी म्यूज़िक की पढ़ाई को और आगे जारी रखा। नंबर 11, जब कभी Jubin को लगता है कि वो शारीरिक थकान या मानसिक तनाव से जूझ रहे हैं तो वो Dehradun के पर्वतों को पार कर जाता है। उन्हें हमेशा वहाँ पे एक अलग ही सुकून मिलता है। नंबर 12, जब Jubin ने अपनी पढ़ाई को पूरा कर लिया तो उन्होंने कई जगह अपनी गायकी के ऑडिशन दिए, लेकिन हर बार उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता था। नंबर 13, इसी को देखकर Jubin ने पहले स्टेज प्रोग्राम वालों गानों के साथ गाना गाना शुरू किया, जिससे कि उनकी आवाज़ कुछ लोगों तक पहुंच सके। नंबर 14, एक दिन Jubin अपने गुरु AR Rahman sir से मिले, जिन्होंने उनकी गायकी को सुना और कहा कि Jubin, तुम्हें और भी मेहनत करने की ज़रूरत है, साथ ही तुम्हारी आवाज़ बड़ी यूनिक है, तो तुम आगे जाकर बहुत बड़ा नाम बनाओगे।
नंबर 15, AR Rahman की बात सुनकर इसके साथ jubin nautiyal फिर से वापस Dehradun आ गए, जहां वो फिर से म्यूज़िक सीखने लगे। उन्होंने वेस्टर्न से लेकर क्लासिकल म्यूज़िक तक सीखा। नंबर 16, Jubin ने साल 2011 को सोनी के सिंगिंग शो एक्स फैक्टर में अपनी जगह बनाई, लेकिन Jubin इस शो को जीत नहीं सके। नंबर 17, उसके बाद फिर कई सारे ऑडियंस jubin nautiyal को पहचानने लगे। इसी तरह Jubin ने कई म्यूज़िक डायरेक्टर और सिंगर के गाने से पहले उनको वो गाना गाने को कहते थे, जो कि आगे चलकर किसी फिल्म का ओरिजिनल गाना बनता। इसे इंग्लिश में स्क्रेच भी कहते हैं। नंबर 18, एक बार जब साल 2012 के करीबन में अक्षय कुमार की फिल्म the शौकीन रिलीज़ होने वाली थी, तो इस फिल्म में एक गाना उन्हें स्क्रेच के जरिए मिला था। उस गाने का नाम मेहरबानी था। इस गाने को जब अक्षय कुमार ने पहली बार सुना तो उन्होंने झट से ये बात बोल दी कि उन्हें इसकी फिल्म में यही गाना चाहिए और इसी आवाज़ में चाहिए। वैसे तो Jubin का पहला बॉलीवुड सॉन्ग एक मुलाकात है, लेकिन असल मायने में मेहरबानी उनका पहला सॉन्ग है, जिसके बाद अपने पहले ही सॉन्ग से पूरे बॉलीवुड और दर्शकों के दिलों में अपनी आवाज़ को पहुंचाने वाले jubin nautiyal ने उसके बाद कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। नंबर 19, उनका पहला गाना वर्ष 2014 में फिल्म सोनाली केबल से एक मुलाकात था। उन्होंने अन्य क्षेत्रों में भी गीत गाए और 2016 में अल्लू अर्जुन की फिल्म सराई नोडू में तुलुसा लुलुसा नामक गाना भी गाया। नंबर 20, Jubin को दिल्ली का खाना सबसे अच्छा लगता है। मुगलाई से चीनी और रोल्स तक वो सभी स्वादिष्ट खाना दिल्ली में खाना पसंद करते हैं। उनके अनुसार दिल्ली में सबसे अच्छा बटर चिकन मिलता है। नंबर 21, दिलचस्प बात यह है कि वो अपने बालों को काटने के लिए सैलून में जाना पसंद नहीं करते, वो खुद ही अपने बालों को काटते हैं। एक इंटरव्यू में Jubin ने अपने लंबे बालों के बारे में बताया कि लोग उनके कॉन्सर्ट के समय उन्हें एक्टर बनने को कहते थे। इसी बात से परेशान होकर वो अपने बालों को लंबे रखते। उनके फिल्मों में एक्टिंग करने का कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। उनका पहला प्यार उनका म्यूजिक था। नंबर 22, उन्होंने उत्तराखंड सरकार से वर्ष 2016 में उत्तराखंड उड़े रतन जैसे पुरस्कार भी जीते हैं। इसके साथ उन्होंने वर्ष 2015 में बजरंगी भाईजान में कुतादा जिंदगी के लिए भी मेल सिंगर के पुरस्कार जीते हैं। अपने गाने की उपलब्धियों के अलावा वो मार्शल आर्ट में ब्लैक बेल्ट होल्डर भी है। वो राष्ट्रीय स्तर के निशानेबाज भी है और शॉट पुट के डिस्क थ्रो में जिला स्तरीय खिलाड़ी भी है। नंबर 23, ये सच बात है कि लोग कहते हैं कि आप हमेशा सपने के मालिक हो सकते हो। ये शब्द jubin nautiyal को पूरी तरह से परिभाषित करते हैं। वो भारत के अच्छे संगीतकारों में से एक है जिन्होंने इसे फोर्ब्स की लिस्ट में 30 पर्सनैलिटी में जगह बनाई। यह उनके और उनके संगीत के लिए एक सम्मान की बात है। नंबर 24, jubin nautiyal की उम्र 2021 के हिसाब से 31 साल हो चुकी है। और बात करेंगे उनके नेटवर्थ की तो 10 मिलियन US dollar है।
नंबर 25, एक से बढ़कर एक गाने उन्होंने बॉलीवुड को दिए हैं। आज Jubin न केवल भारत में ही पॉपुलर है बल्कि उनकी पॉपुलैरिटी तो पूरे विश्व भर में है। तो चलिए इसी के साथ हम सभी उनके फैंस से यही उम्मीद करते हैं कि jubin nautiyal हमेशा इसी तरह हमें अपने गानों से खुश करते रहेंगे और अपने लाइफ में आगे बढ़ेंगे। तो ये सब बातें हुई jubin nautiyal के बारे में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो।